अगर कोई आपको बदनाम करने की कुछिस कर रहा है तो आप उसके खिलाब defamation case file कर सकते हो जनरल ये आपको दो तरह के लोग देखने के लिए मिलते हैं एक जो की पैसे के पीशे भागते रहते हैं उनके लिए पैसा ही सब कुछ होता है वो पैसे के खातिर कुछ भी करने के लिए तयार रहते हैं और दूसरे वो लोग जो की अपने reputation के लिए अपने इज़त, अपने मान मर्यादा, अपने प्रतिस्था के लिए कुछ भी करने के लिए तयार रहते हैं और आजकल तो लोग किसी को बदनाम करने के लिए सोसल मीडिया का भी सहरा लेने लगे हैं कोई एक वीडियो कुछ MMS बना करके, वीडियो बना करके, या कोई पोस्ट तैयार करके, या निईस पेपर में किसी तरह से publication डालके, इस तरह से भी किसी भी परसन को बदनाम करने की कोसिस की जारी है, क्या हमारे इंडियन कानून के अंदर कोई ऐसा कानूनी प्रावधान है, जिसमें कि अगर कोई person आपको बदनाम करनी की कोशिस कर रहा है तो आप उसे सबक सिखा सकते हो तो जीहां दोस्तों हमारे Indian Panel Code के अंदर Section 499 से लेकर के 502 तक ये कानूनी प्रावधान दिये गया है और इसके according आप किसी के ऊपर अगर कोई आपको बदनाम करनी की कोशिस कर रहा है डिफेम करनी की कोशिस कर रहा है तो आप उसके खिलाब defamation case फाइल कर सकते हो ये एक civil matter है जनरली ये एक civil matter माना गया है और इसमें आप normally complain कर सकते हो अगर आपको लगता है जो सामने वाले को बदनाम करनी की कोशिस कर रहा है तो लेकिन कभी-कभी ये एक criminal offense भी हो जाता है अगर बात बहुत serious हो जाए बात हच से ज़्यादा गुजर जाए तो वो एक criminal offense भी है और इसमें सामने वाले को जो आपको बदनाम करनी की कोशिस कर रहा है उसे बहुत सारी problem भी हो सकती है तो hello दोस्तों, welcome to my channel Lex Cautery मैं हूँ आपका advocate कैलास आज के नहीं legal ग्यान में जैसे के मैंने आपको बताया है जो मानहानी या बदनामी करने के सिर्फ दो तरीके है लिखित या मौकी लेकिन आज के टाइम में लोग social media का भी साहरा ले रहे हैं वीडियो भी record कर रहे हैं तो इस तरीके को भी हम consider कर सकते हैं जो अगर कोई वीडियो बना करके भी अगर आपको बतनाम करने के कोसिस कर रहा है तो उसे भी consider किया जाएगा लेकिन इसमें कुछ condition है तो आज हम समझेंगे जो वो condition क्या होंगे जो जिसमें आप ये decide कर पाओ जो सामने वाला बंदा आपको बतनाम करने के कोसिस कर रहा है और आप इस case को defamation में ले जा सकते हो तो पहला condition तो ये है जो अगर कोई person आपको किसी भी matter को ले करके अगर वो आपको बतनाम करने की कोसिस कर रहा है तो वो matter false होना चाहिए वो matter गलत होना चाहिए और साथ में जो भी matter वो circulate कर रहा है जो भी matter वो फैला रहा है दूसरों को बोल रहा है उस matter से आपको बदनामी होना चाहिए जिससे कि ये साबित हो जिस person ने आपको कुछ कहा या किसी public में आपके लिए कुछ ऐसी बात ही statement रखी जिससे कि आपका reputation डाउन हुआ और जिससे आपका market value खराब हुआ दूसरा condition है जो किसी भी तरह का जो बात कहीं जा रही है वो direct आपके खिलाफ होना चाहिए मतलब वो एक general statement नहीं होना चाहिए मतलब किसी public group में अगर वो बंदा कहता है यहां के सारी लोग बेवकुफ हैं या चोर हैं या कुछ भी है अगर इस तरह की बाते वो बोलता है general statement में तो वो direct आपको नहीं कह रहा है direct आपके खिलाफ किसी और को नहीं कह रहा है third condition है जो अगर कोई person आपके खिलाफ किसी भी तरह की बात कर रहा है और अगर आपको directly आके कह रहा है मतलब directly आपके उससे बहस हो रही है तो उस बात को भी consider नहीं किया जाएगा क्योंकि वो बात आपको directly कहा जा रहा है directly आप उस चीज को सुन रहे हो ना कि third person को कह रहा है वो लेकिन अगर वो ही बात किसी third person को कहा जाए और third person आपको आकरकर बताए जो आपके खिलाब वो इस तरह की बाते कर रहा है तो उस case में आप defamation फाइल कर सकते हो लेकिन अगर person आपको directly कुछ खेय रहा है तो उस case में आप defamation case फाइल नहीं कर सकते लेकिन जैसे कि हर एक किसमें exception होता है तो इसमें भी कुछ exception है, कुछ अफवाद है जिसके कारण कुछ चीजों को consider नहीं किया आता है मतलब अगर कोई person जाकर कि किसी पुलिस वाले के पास आपका complain करता है, किसी अधिकारी के पास complain करता है तो उसे defamation नहीं माना जाएगा, यहाँ पी वो किसी third person को कह रहा है, बड़ इसे consider नहीं किया जाएगा, क्योंकि इसे exception में रखा गया है और साथ में कभी ऐसा हुआ जो किसी ने आपके खिलाफ complain किया और पुलिस संदेह से आपके दुकान पे या आपके मकान पे अपके घर पे पहुंसती है और आपसे पूस्ताज करती है और उस time आप कहते हो जो पूलिस के आने से आपके घर में बदनामी हो गई या आपकी समाज में बदनामी हो गई तो उसे भी defamation के case में consider नहीं किया जाएगा और मान हनी का case किसी जिवित वैक्ति के साथ साथ किसी मृत वैक्ति के लिए भी हो सकता है अगर आप किसी मृत वैक्ति पे किसी तरह की बाते किसी तरह का लांचन लगाते हो तो वहाँ भी आपको defamation case का सामना करना पड़ सकता है अब मानने ते हैं जो अगर आपको किसी के खिलाफ defamation case फाइल करना है कोई आपको बदनाम करनी की कुछिस कर रहा है और आपको किसी के खिलाफ defamation case फाइल करना है तो सबसे पहले क्या करना चाहिए तो सबसे पहले जो भी evidence है जो भी evidence उस case से related है उस matter से related है आप उसे strongly अपन करके रखिए तो वो सारी evidence आप collect करके रखिए ताकि आप court में इसे साबित कर पाओ उसके बाद आप उस person की खिलाफ एक notice अपने lawyer से भिजवाईए जिसमें की सारी बातों को mention करिए जो आपने मुझे बदनाम करने की कोशिज की इस तरह से और अब आप मुझे इतने time के अंदर आप जैसे भी statement अपना publish किया है उसी statement के थुरू आप आ करके सबसे माफी माँगिए मुझसे माफी माँगिए और इस बात को clear करिए जो ऐसी कोई बात नहीं थी मैंने ये गलत फेहमी में या गलती से इस तरह के statement बोला है तो इस तरह के अगर बात ही होती है तो कि ये एक compoundable offense है इसमें आप बाचित से भी इस matter को close कर सकते हैं इस matter को किसी भी तरह से court में या पुलिस पाले के पास जाने से पहले भी इसे close करा करके आप सी सहमती से इसे बंद करा सकते हैं लेकिन माल उसके बाद भी अगर notice receive होने के बाद भी अगर वो person अपने हरकतों से बाज नहीं आ रहा वो फिर भी उस तरह की गलतियां कर रहा है तो आप उसके खिलाफ court में direct complaint कर सकते हैं मतलब आपको किसी पुलिस वाले के पास जा के complaint नहीं करना है उससे कोई फाइदा नहीं होगा आपको आपको direct court में complaint करना है क्योंकि ये एक civil matter है तो आप उसके खिलाफ एक civil suit फाइल करोगे और वो सारे evidence आप court में सो करोगे जिससे कि आप ये साबित कर पाओ जो सामने वाला person आपको बदनाम करने की कोसिस कर रहा है court में आप request भी कर सकते हो जो भी matter आपके खिलाफ circulate किया जा रहा है उसे ततकाल बंद कर दिया जाए और सामने वाले person से आप compensation भी डिमांड कर सकते हो तो ये थे कुछ कानूनी प्रावधान, defamation case के अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे like करना, दूसरों को भी share करना और अगर आप channel पर नए हो तो channel को subscribe करना ताकि आगे आने वाले वीडियो भी आप तक पहुँच पाए Thank you so much, जै हिन, जै भारत